So well friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल रिव्यू बाजार में एक बार फिर से दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि आज के समय में साउथ फिल्म इंडिस्ट्री बॉलिड फिल्म इंडिस्ट्री से पीछे नहीं है साउथ की फिल्मों को आज के समय में ज़्यादा पसंद किया जाता है इन कंपेरिजन टू बॉलिड तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं तेलगू फिल्म इंडिस्ट्री के जुड़े तीन ऐसे सुपरिस्टार के बारे में जिनने पैन इडिया लेवल तो चलिए शुरुवात करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं सुपरिस्टार महेश बाबू के बारे में जिनके फैंस ने उनके बर्थडे पर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया था जी हाँ दोस्तों आपको बता दे कि सुपरिस्टार मह coming filmों में सरकारी वारू पाता का नाम आता है, जिसे कि एंडियन बॉक्स आफिस पर 2021 में रिलिश किया जाना है, इस फिल्म का दोस्तो poster और motion poster भी रिलिश किया जा चुका है, जिसे कि ओडियस ने बहत पसंद किया है, हाला कि दोस्तो ये फिल्म पैन इडिया रिलीज नहीं हो रही है और इस फिल्म को सिर्फ तेलगू भाशा में ही रिलीज किया जाएगा जिसका बजट लगबख 100 करोड रुपेगा बता आ गया है इस फिल्म के लीड में दोस्तों आपको किर्थी सुरेश नजर आने वाली है और इस फिल्म को डारेक्ट करने वाले हैं परशुराम अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर इस फिल्म के बॉक्स आफिस प्रेडिक्शन की तो दोस्तों सुपरिश्टार महेश बाबू की लाश्ट फिल्म सरी लरू निक्केवरू ने इंडियन बॉक्स आफिस पर लगबग 200 करोड से जाधा की कमाई की थी महीं व्ल्ड वाइट बॉक्स आफिस पर यह फिल्म 500 करोड की कमाई के साथ एक ब्लॉक्बश्टर साबित हुई थी उसी वज़ा से दोस्तों यहाँ पर सरकारी वारू पाता भी इंडियन बॉक्स आफिस पर एक सुपर हिट फिल्म साबित हो सकती है और लगबग 200 से 500 करोड की कमाई कर सकती है हाला कि दोस्तों उनके इस फिल्म को अगर पैन इडिया रिलिज मिलती और यह फिल्म पाहरत के पांचो भाशाओं में रिलिज होती तो इस फिल्म का कलेक्शन लगबग 400 से 500 करोड का भी हो सकता था वह अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर हम लोग सुपरिश्टा प्रभास के बारे में तो जैसा कि आप से भी जानते हैं दोस्तों की सुपरिश्टा प्रभास को आज पुरी दुनिया जानती है इनकी फिल्म बाहु बली और बाहु बली टू ने तो वल्ड सिनेमा को कई सारे रिकॉर्ड से अचंबित कर दिया था दोस्तों बताते चले आपको कि बाहु बली टू इंडिया में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म है जिसका कि इंडिया से कलेक्शन लगबग 1400 करोड का है और वल्ड वाइट बॉक्स ओफिस पर लगबग 1800 करोड का है वह अगर बात करें दोस्तों उनकी दूसरी फिल्म साहो के बारे में तो दोस्तों साहो एक साइंस फिक्शन फिल्म थी हाला कि दोस्तों इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ओफिस पर ओडियन्स की तरफ से मिक्स रिव्यूस मिले उसके बावजुद भी ये फिल्म वल्ड वाइट बॉक्स ओफिस पर 4500 करोड की कमाई करने में सफल रही और एक ब्लॉक्बश्टर फिल्म साहबित हुई इसी तरह दोस्तों की अपकमिंग फिल्मों में राधिर श्याम भी शामिल है जो कि इंडिया की पांच बड़ी भाशों में रिलीज हो रही है साथ ही में दोस्तों एक फिल्म वो साइन्स फिक्शन करने वाले हैं जिसके लीड में बॉल्यूट की लेडी सूपरिस्टार देपेका पादुकॉंड भी नजर आने वाली है इसी के साथ दोस्तों प्रभास के पास पैन इडिया लेवल पर दो बड़ी फिल्मे साथ है जो कि इंडियन बॉक्स आफिस पर कई सारे नए रिकॉर्ड बना सकती है हाला कि अगर बात की जा दोस्तों इनकी दोनों ही फिल्मों के बॉक्स आफिस प्रेडिक्शन की तो दोस्तों रादेश शाम एक बहुती बड़े स्केल पर बनाई जा रही है जिसके लीड में आपको पूजा हेगडे नजर आने वाली है इस फिल्म को दोस्तों इंडियन बॉक्स आफिस पर 2021 में रिलिस किया जाएगा जिसका बजट लगबग 200 करोड से भी जादा का बता जा रहा है और इतने जादा बजट पर वनाई जा रही है इस फिल्म को इंडिया की पांच बड़ी भाशाओं में सबसे जादा स्क्रिंस पर रिलिस करके एक बड़ी ओपनिंग लेने का अनुमान लगा जा रहा है इस फिल्म का पहले ही दिन का कलेक्शन लगबग 100 करोड रुपे का रह सकता है और यह फिल्म वर्ल्डवाइट बॉक्स आफिस पर 500-600 करोड की कमाई आसानी से कर सकती है मुई दोस्तों अगर बात करें उनके दूसरी फिल्म यानि की प्रभाश 21 के बारे में तो दोस्तों इस फिल्म के लीड में आपको दीपेका पादुकॉंड भी नजर आएगी जिनकी वर्ल्डवाइट बॉक्स आफिस पर काफी अच्छी फैन फॉल्वाइंग है इसी वज़े से दोस्तों ये फिल्म भी इंडिया में और वर्ल्डवाइट बॉक्स आफिस पर एक बड़ी ओपनिंग ले सकती है जिसका बज़ेट लगबग साढ़े 300 करोड से भी जादा करहेगा और इस फिल्म का कलेक्शन वर्लवाइट बॉक्स आफिस पर एक हजार करोड से भी जादा का हो सकता है मैं अगर बात करें दोस्तों हम लोग यहाँ पर पैन इडिया के सबसे प्यारे और सबसे पसंदिदा सुपर स्टार अल्लू अर्जुन के बारे में अल्लू अर्जुन के दीवाने हैं उनके स्टाइल, डांग्स, स्वैग और एक्शन को सभी लोग पसंद करते हैं इसी वज़े से दोस्तों अल्लू अर्जुन को पैन इडिया का सबसे प्यारा और सबसे फैरेट सुपर स्टार माना जाता है अगर बात करें दोस्तों इनकी अपकमिंग पैन इडिया रिलीज पुषपा के बारे में तो दोस्तों बता दे चले आपको कि पुषपा एक एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसका डारेक्शन करने वाले हैं सू कुमार इस फिल्म को एडियन बॉक्स ओफिस पर 2021 में ही रिलीज किया जाना है और दोस्तों उम्मीदे हैं कि इस फिल्म के सामने प्रभास की फिल्म या फिर महश बाबु की फिल्म को लगा जा सके लेकिन दोस्तों बताते चले आपको कि जिस तरह से यहाँ पर अल्लो अर्जुन की फैन फोलिऑंग बढ़ती जा रही है उस हिसाब सो दोस्तों उनकी इस फिल्म के सामने किसी भी इस्टार की फिल्म को लगाना गलत होगा क्योंकि दोस्तो अल्लो अर्जुन की फैन फॉलिंग को देखते होए ये फिल्म अपने पहले ही दिन लगबग 120 से 150 करोड रुपे की आपनिंग ले सकती है महीं वर्डवाइट बॉक्स ओफिस पर दोस्तो इस फिल्म का कलेक्शन लगबग 500 करोड रुपे का रह सकता है जैसा कि दोस्तो उनकी लाश्ट फिल्म अलावे कुंठ पूरा मुल्लो ने किया था इस फिल्म का बजट मातर 80 करोड रुपे का था जबकि दोस्तो ये फिल्म सिर्फ एक ही भाषा में रिलीज होने के बाद 280 करोड रुपे की कमाई करने में सफल रही और एक all time blockbuster साबित हुई तो दोस्तो इन तीनों ही सुपर स्टार के comparison किया जाए तो सुपरिश्टार महर्श बाबू जिनकी पैन इडिया रिलिस का सभी को इंतजार है सुपरिश्टार अल्लो अर्जुन जिनकी फिल्म पुश्पा एक blockbuster opening ले सकती है और पैन इडिया के सबसे बड़े सुपरिश्टार माने जाने वाले प्रभास की दोनों ही फिल्म में इंडियन बॉक्स आफिस पर नए रिकॉर्ड बनाएगी आपको क्या लगता है दोस्तों इन तीनों ही सुपरिश्टार में नोर्थ इंडिया में सबसे ज़्यादा किसे पसंद किया जाता है हमें अपनी राय करना बिलकुल ना भूलिएगा धन्यवाज जहिन जे भारत